Hello everyone, welcome to my channel StudywithShruti. आज हम पढ़ेंगे पॉलीसेक्राइड्स यानी कि कॉम्प्लेक्स कार्बोहाइड्रेट, और इनको हम कंपाउंड सेक्राइड्स भी कहते हैं क्योंकि इसमें जो है बहुत सारे जो है मोनोसेक्राइड्स या बहुत सारे सेक्राइड्स जो हैं इसमें होते हैं। Composed of many sugar units, इसमें बहुत ज़्यादा शुगर यूनिट्स होती हैं। जैसे कि हमने पढ़ा था कि मोनोसेक्राइड जो है वो सिंगल जो है सिंगल यूनिट ऑफ शुगर से बना हुआ होता है, डाइसेक्राइड दो यूनिट ऑफ शुगर से बना हुआ है होता है। ऐसे ही पॉलीसेक्राइड्स जो है वो बहुत सारी शुगर यूनिट से मिलके बना हुआ होता है। फर्दर गोज टू हाइड्रोलाइसिस, और ये इसको भी हम आगे जो है हाइड्रोलाइज कर सकते हैं। अब इसके एग्जाम्पल्स में हमने पढ़े थे कि क्या होता है, स्टार्च होता है। It is a plants polysaccharide composed of glucose. तो ये एक प्लांट पॉलीसेक्राइड होता है जिसमें कि क्या है, किससे बना होता है, ये ग्लूकोज से बना होता है। इसका जो, जो फॉर्मूला है वो क्या होता है, C six H ten O five whole bracket N. उसके बाद हम इसको प्लांट स्टार्च भी कहते हैं। It compromises glucose monomers joined in one, one four alpha linkage. इसमें जो है ग्लूकोज के मोनोमर्स होते हैं जो ज्वाइन कैसे होते हैं, वन फोर अल्फा लिंकेज से जो है ज्वाइन होते हैं। It is more complex in structure, therefore break down more slowly and supply energy over a longer period. क्या होता है कि ये बहुत कॉम्प्लेक्स स्ट्रक्चर होता है तो इसको तोड़ने में टाइम लगता है और उसी वजह से ये जो है सब एनर्जी की सप्लाई जो है लॉन्गर पीरियड में जो है देता है। मेजर सोर्सेज इसके क्या क्या होते हैं, ग्रेन्स, लेग्यूम्स, रूट्स और ट्यूबर्स। स्टार्च रिच फूड्स कौन कौन से होते हैं, bread, noodles, cereals, pasta, porridge, potato, wheat and corn. और ये जो है बहुत सारे ऐसे होते हैं कि जो मतलब, अ, प्रेजेंट होता है ना, जो कि प्लांट्स की फॉर्म में ही प्रेजेंट होता है। Starch is hydrolyse by the enzyme amylase in present of saliva और पेनक्रियाटिक जूस ऑफ माल्टोज। तो क्या होता है कि जो स्टार्च है वो किसकी प्रेजेंट में होता है, जो अमाइलेज एंजाइम है उसकी प्रेजेंट में होता है। और ये कैसे होता है, जो स्टार्च होता है वो अमाइलेज की प्रेजेंट में माल्टोज में कन्वर्ट होता है और माल्टोज जो है एंजाइम माल्टेज की प्रेजेंट में ग्लूकोज और ग्लूकोज में चेंज होता है और जिसके बाद हमें क्या मिलती है, इससे एनर्जी मिलती है। Starch is composed of only glucose units. जैसे कि अभी हमने देखा कि स्टार्च का जब फाइनल ब्रेकडाउन होता है तो हमें बस दो यूनिट्स ऑफ ग्लूकोज की ही मिलती हैं, तो इसलिए जो स्टार्च, स्टार्च जो है वो ग्लूकोज की यूनिट से मिलके ही बना होता है। इट हैज़ टू पॉलीमर्स, इसके दो पॉलीमर्स होते हैं, अमाइलोज और अमाइलोपेक्टिन। और स्टार्च जो है वो रिच सोर्स ऑफ कार्बोहाइड्रेट होता है, सबसे ज़्यादा जो कार्बोहाइड्रेट है जो किसमें प्रेजेंट होता है, स्टार्च में प्रेजेंट होता है। अब हम देखते हैं दूसरा पार्ट है इसका ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन में क्या होता है, ये एनिमल स्टार्च है, जैसे कि स्टार्च प्लांट स्टार्च होता है, ग्लाइकोजन क्या है, एनिमल स्टार्च है। It is the main form in which the animal body stores carbohydrate, या हम कह सकते हैं कि जो कार्बोहाइड्रेट्स जो है एनिमल बॉडी में वो किसकी फॉर्म में स्टोर होता है, ग्लाइकोजन की फॉर्म में। उसके बाद ये जो मेनली कहाँ पे स्टोर होता है, लीवर और मसल में जो है ये मेनली स्टोर होता है। वन थर्ड ग्लाइकोजन जो है वो लीवर में स्टार्ट हो, अ, जो है स्टोर होता है और टू थ्री कहाँ होता है, मसल्स में होता है। Approx four to five hundred gram glycogen stored in body. हमारी बॉडी में approx four to five hundred जो ग्राम जो ग्लाइकोजन है वो हमारी बॉडी में स्टोर होता है। But rapidly exhausted when a man is fasting लेकिन जब भी हम फास्टिंग करते हैं, जब भी हम भूखे रहते हैं, अपने डाइट नहीं लेते हैं, जैसे कि हम व्रत वगैरह करते हैं तो ये उतनी ही जल्दी जो है यूज़ में भी आ जाता है। Uterus also store glycogen during pregnancy to nourish the embryo और यूट्रस में भी ये जो है स्टोर होता है ताकि मतलब प्रेगनेंसी के टाइम पे ही ये जो है यूट्रस में स्टोर होता है ताकि एम्ब्रियो को ये जो है नरिश कर सके। उसके बाद अब हम देखते हैं डेक्स्ट्रीन्स कि डेक्स्ट्रीन्स क्या होते हैं। Very longer chain of starch is split into shorter chains called dextrins which are sweeter and more soluble than starch. Product of partially hydrolyzed starch by amylase and by acid. तो क्या होता है कि डेक्स्ट्रीन्स क्या होते हैं कि जो स्टार्च की बहुत लंबी सी चेन होती है, उसको शॉर्टर पार्ट उसकी जो छोटी छोटी चेन्स होती हैं, जिनको हम छोटी छोटी चेन में स्प्लिट कर देते हैं तो उसको डेक्स्ट्रीन्स कहते हैं। और ये जो है बहुत ज़्यादा स्वीट होते हैं टेस्ट में और स्टार्च से जो है ज़्यादा सोल्यूबल होते हैं। उसके बाद इनका, इसकी हाइड्रोलाइज करके स्टार्च की अमाइलेज की एसिड के प्रेजेंट में तो ये कैसे होता है? Starch in present of acid जब अमाइलेज रिएक्शन काम करते हैं तो क्या बनता है? डेक्स्ट्रीन और जब डेक्स्ट्रीन की हाइड्रोलाइसिस होती है आगे जाके तो वो किसमें कन्वर्ट हो जाता है? ग्लूकोज में। अवेलेबल इन ओरल सप्लीमेंट ये ओरल सप्लीमेंट के फॉर्म में भी जो है अवेलेबल होता है। Use in medical science in surgical unit specially for dressing और ये मेडिकल साइंस में जो है बहुत यूज़ आता है और स्पेशली जो है इसका यूज़ होता है ड्रेसिंग करने में। जब भी हम ड्रेसिंग करते हैं तो हम किसका यूज़ करते हैं? डेक्स्ट्रीन्स का। अब हम देखते हैं डाइटरी fibres क्या होते हैं। Indigestible because they can't hydrolyse dietary fibres को जो है हम डाइजेस्ट नहीं कर सकते क्योंकि हम उनको फर्दर हाइड्रोलाइज नहीं कर सकते। Human lack the enzymes to digest them और ह्यूमन बॉडी में जो है ऐसी कोई एंजाइम है ही नहीं जो डाइटरी fibres को क्या है डाइजेस्ट कर सके। Derived from plants and made up of many glucose units क्या होता है कि इसको हम या तो प्लांट से लेते हैं या फिर क्या है कि बहुत सारी जो ग्लूकोज की यूनिट से मिलके जो है ये they do not give energy value to diet but add volume ये हमारी एनर्जी वैल्यू हमारी डाइट को कोई एनर्जी वैल्यू नहीं देते, लेकिन हाँ वॉल्यूम ज़रूर ऐड कर देते हैं। तो इसके कौन कौन से सोर्स हैं? Grains legumes vegetables fruit seeds and nuts और और हम इसके एग्जांपल देखें तो होता है सेल्यूलोज हेमी सेल्यूलोज पेक्टिन गम्स और म्यूकिलेज अब हम देखते हैं types of fibres on basis of solubility के solubility की बेसिस पे टाइप्स ऑफ़ फाइबर कैसे कौन कौन से होते हैं? तो ये दो टाइप का होता है सोल्यूबल fibres और इनसोल्यूबल fibres तो सोल्यूबल fibres जो होते हैं, उसके सोर्स हैं बीन सिट्रस फ्रूट या ओटमील या broccoli soluble fibres are beneficial in reducing cholesterol level regulating blood sugar level and promoting weight loss तो जो सोल्यूबल fibres होते हैं, वो क्या होते हैं, वो बेनिफिशियल होते हैं हमारी बॉडी के लिए, क्योंकि वो जो कोलेस्ट्रॉल जो होता है उसको रिड्यूस कर देते हैं, जो हमारी ब्लड शुगर लेवल होती है उसको रेगुलेट करने में हेल्प करते हैं और हमारा जो वेट लॉस है उसको प्रमोट करते हैं। तो ये कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं? गम्स में होते हैं, पेक्टिन में होते हैं। तो गम्स में क्या है, ये स्पेशल सिक्रेशन कराते हैं।
जैसे और इसके गम्स में इसके कौन कौन से होते हैं, जैसे कि हमने अभी पढ़ा कि जो है ओट्स होते हैं, आर्ले होते हैं, लेग्यूम्स और made from cluster of beans, जो बीन का क्लस्टर होता है वहाँ से भी हमें क्या मिलता है, सोल्यूबल fibres मिलते हैं। और अगर हम पेक्टिन की बात करें तो ये इंट्रासेलुलर सीमेंटिंग मटेरियल में वहाँ पे प्रेजेंट होते हैं और ये हमें मिलते हैं apple, citrus fruits, carrots, guavas और स्ट्रॉबेरीज से। अब हम देखते हैं इनसॉल्युबल fibres कौन कौन से होते हैं। तो इनसॉल्युबल fibres जो हैं वो कहाँ कहाँ से मिलते हैं हमें, फ्रूट्स और वेजिटेबल्स से। उसके बाद क्या होता है, help in promotion regulation of bowel movement. जो बोवल मूवमेंट होती हैं यानी कि जब हम फिकल पास करते हैं तो ये उसकी मूवमेंट में हेल्प करते हैं। और कहाँ कहाँ से कहाँ कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, सेलुलोज में, हेमी सेलुलोज में और लिग्निन में। तो सोर्सेज ऑफ सेलुलोज क्या होता है, वीट, फ्लोर होता है, ब्रान होता है और वेजिटेबल्स होती हैं। और ये सेल्यू सेलुलोज में क्या हेल्प करता है कि ये सेल वॉल के जो कॉन्स्टिटेंट हैं उनको जो है ये मेंटेन करता है। सोर्सेज ऑफ हेमोसेलुलोज क्या होते हैं, ब्रैन होता है और वोल ग्रेन होता है। तो ये क्या करते हैं, वहाँ पे सिक्रीशन करते हैं, सेल वॉल सिक्रीशंस करते हैं और सेल वॉल के मटेरियल को जो है ये देखते हैं। और सोर्सेज ऑफ लिग्निन में क्या होता है, फ्रूट्स, ये जैसे कि फ्रूट्स से मिलते हैं, स्ट्रॉबेरीज और मैच्योर वेजिटेबल और वीट से। तो वहाँ पे क्या होता है, जो वुडी पार्ट होता है ना प्लांट का, ये उसमें जो है प्रेजेंट होते हैं। सेलुलोज या फिर सेलुलोज क्या है, इनसॉल्युबल फाइबर ही है। It is a molecule consisting of hundreds of carbon, hydrogen and oxygen atoms present in walls of plants cells, helping plant to remain stiff and upright, indigestible. तो क्या होता है, सेलुलोज जो है ये एक मॉलिक्यूल है जिसमें कि हंड्रेड्स ऑफ कार्बन होते हैं, हाइड्रोजन होते हैं और ऑक्सीजन एटम से मिलके जो है सेलुलोज बना होता है। ये प्लांट सेल के जो वॉल्स हैं उसमें मिलता है। हमने बहुत पहले ये पढ़ लिया था कि जो प्लांट सेल की वॉल है, प्लांट की जो वॉल होती है वो किससे बनी हुई होती है, सेलुलोज से बनी हुई होती है। और ये क्या होता है, उसको बहुत स्टिफ बनाता है, हार्ड बनाता है, ताकि कोई भी जो है प्लांट को हार्म ना कर सके, वो हर एक जो है इन्वायरमेंट और वेदर कंडीशन से फाइट कर सके। ये इनडाइजेस्टिबल होते हैं, जैसे कि अभी हमने पढ़ा कि जो डाइटरी fibres होते हैं उनको डाइजेस्ट करने के लिए हमारे बॉडी में कोई भी इंजाइम जो है नहीं होते, इसलिए ये क्या होते हैं, इनडाइजेस्टिबल होते हैं। ऐसे ऐसे फाइबर असिस्ट डाइजेस्टिव सिस्टम। तो फाइबर कैसे असिस्ट करते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम को, keeping food moving throughout through the gut, pushing waste out of the body. It is an example of natural polymer and a long chain of polymer of glucose. तो क्या होता है कि ये फूड को हेल्प करते हैं मूव करने में हमारी पूरी जीआईटी ट्रैक में, पूरे गट में। और क्या है, ये हेल्प करते हैं वेस्ट को बॉडी से बाहर निकालने के लिए, pushing waste out of the body. और ये एक एग्जाम्पल है नेचुरल पॉलीमर का, या फिर हम कह सकते हैं कि एक long chain of polymer of glucose की, ग्लूकोज की एक लॉन्ग चेन का जो है ये एग्जाम्पल है।